रणबीर कपूर के ऊपर ये एक अटैच सा हो गया है टैग कि जिस किसी फिल्म में रणबीर कपूर काम करते हैं वो फिल्म अटक जाती है, कंप्लीट होने में उसे बहुत टाइम लगता है और जहां फिल्म एक डेढ़ साल में कंप्लीट होनी चाहिए वो फिल्में भी तीन-चार साल का समय ले लेती है। ब्रह्मास्त्र फिल्म तो अभी तक चल ही रही है। ऐसे में रणबीर कपूर की एक और फिल्म को लेकर यही खबर आई है कि ये फिल्म भी खटाई में पड़ रही है और ये फिल्म अटक सकती है। रणबीर कपूर ने हाल ही में लव रंजन की अपकमिंग फिल्म श्रद्धा कपूर के साथ जो वो कर रहे हैं उसको लेकर ऐलान किया था। इनफैक्ट इस फिल्म का नाम तो नहीं रखा गया, लेकिन फिल्म के स्टारकास्ट को लेकर ही फिल्म का बज़ है। हाल ही में जब आगरा में लव रंजन की शादी हुई तो रणबीर और श्रद्धा इस शादी में शामिल भी हुए। इसी बीच अब खबर आ रही है कि रणबीर की ये अनटाइटल्ड फिल्म जिसकी शुरुआत अभी हुई ही थी वो फिल्म खटाई में पड़ गई है, क्योंकि लव रंजन ने फिल्म के क्रू से जुड़े 350 लोगों का एक करोड़ बीस लाख का पेमेंट नहीं किया है। ये पेमेंट बकाया है। ये मामला सामने तब आया जब लव रंजन रणबीर और श्रद्धा की ही फिल्म की शूटिंग के सेट पर मौजूद थे और वहां पर कुछ वर्कर्स ने तोड़फोड़ कर दी। जब इन लोगों से पूछा गया तो मामला सामने आया कि लव रंजन की तरफ से इन वर्कर्स का पेमेंट अभी तक बकाया है और कांदिवली में फिल्म से जुड़े गाने और दृश्यों को जब पिक्चराइज करना था तो वहां पर काम किया था और इस काम के उनके पैसे बकाया है। और ऐसे में अब ये मामला पुलिस स्टेशन तक पहुंच गया है, क्योंकि जैसे ही सेट पर हंगामा खड़ा हुआ तो वहां पर पुलिस को बुलाया गया और पुलिस इन सभी वर्कर्स को पुलिस स्टेशन लेकर गई, जिसके बाद वर्कर्स ने कहा कि उनका पैसा बकाया है, लव रंजन ने उनका पैसा नहीं दिया है, इसीलिए अपना पैसा मांगने के लिए उनके पास और कोई रास्ता नहीं था। तो एक बड़ी कंट्रोवर्सी में फंस चुके हैं लव रंजन। क्या इसका इफेक्ट उनके अपकमिंग Project पर पड़ेगा? अगर ऐसा होता है तो रणबीर और श्रद्धा की फिल्म एक बार के लिए अटक सकती है।